नमस्कार दोस्तों आपने अक्सर अपने बड़े मज़ूर किया अपनी माता से जरूर सुना होगा कि वीरबार के दिन आपको सर नहीं दोना चाहिए कभी आपके दिमाग में ये कोशन उठा है कि गुरुवार के दिन सर क्यों नहीं दोना चाहिए सर दोने से कहते हैं कि आपके सर से सारी की सारी जो टेंशन होती है वो बढ़ जाती है कहते हैं अगर आप इस दिन उवास रखते हैं या विश्न भवान की पूजा करते हैं तो यह हैं आपको सम्रिद्धी और अच्छा स्वास्ते ब्रदान करते हैं तो जानिए इस वीडियो के रवरान के वीरवार को सर दोने से क्या होता है वीरवार को सर ना दोने के पीछे एक कता है कहते हैं कि एक नगर में एक अमीर बैफसाई रहता था अपनी पत्नी के साथ पत्नी घर रिडू थी लेकिन बड़ी कंजूस थी एक दिन पती बैफसाई के कारे से बाहर गया होगा था पीछे उसके विक्षुक आ गया विक्षुक ने उसे खाने के लिए कुछ मागा लेकिन उसके पत्नी ने साफ इंकार तो नहीं किया लेकिन उसने सिर्फ ये कहा कि मैं घर के कामों में ब्यास हूँ आप थोड़ देर बारा ये का इस तरह विक्षुक अलग-अलग दिन अलग-अलग समय पर आया उसने पही किया विक्षुक ने दान मंगा और महिला ने उससे यही कहकर मना कर दिया कि वे कामों में प्यस्त हैं तो वह बाद में आए एक दिन विख्षुक ने उसे आवाज लगा के पूछ लिया किया आप किस दिन खाली रहती हो तो वहें खिसी आकर आकर बोली कि मैं किसी दिन खाली नहीं रहती तुम अपनी और दिखो तो उसने कहा कि पीरवार को सर्द हो लेना तुम हमेशा के लिए खाली हो जाओगी ओरत ने उस विख्षुक की बाद हसी मिटा दी और जैसे कि वहें अपना समय व्यतित करती थी जैसे ही व्यतित करने लगी उसने ना चाहते हुए भी पीरवार को सर्द हो दिया और वहें हर बार पीरवार को सर्द होनी रगी दीरे दीरे ऐसी करते हुए उसके घर से सारा धन, सारी खुशिया, सब कुछ बिखर गया यानि कि नस्ट हो गया और वहें रोटी रोटी के लिए तरसने लगी एक दिन वह उसी बिखारी से जाकर मिली और उसने उस बिखारी को अपना हाल सुनाया बताया कि उसने क्या किया और किस कारण से उसका ये हाल हुआ बात में उस जमपती ने उस बिखारी से जाना कि जो भी थे वो बिखारी नहीं थे वह ब्रिश्पित के रूप थे और उन्होंने बिस्पिक किसे छमा मांगी और छमा मांगने के बाद उनकी पूजा अर्चना शुरू करें पूजा अर्चना के साथ साथ उन्होंने कहा कि आप अपने काम जैसे करती थे पैसे ही करो और वीरबार के लिए सर कभी मत होना दिखर उसके घर में सारी खुशियां फिर से लोटाई फिर से उनका वेब साइट चलने लगा और सारी काम सुनू से जैसे चल रहे थे पैसे ही होने लगे और उसे किसी भी तरह की परिशानी नहीं हुई अन्य मानिताप के अंसार कहा जाता है कि विरिश्पती बार भगवान विश्णू और मालक्षमी का तीन माना जाता है यदि आप इस दिन सर्द हो लेते हैं तो इससे आपके घर में संपनता खतम हो जाती है और उनका आश्रवात नहीं मिलता है इन सबसे यह निसकर्ष निकलता है कि यदि आप वीरवार को सर्द नहीं दोएंगे तो इससे कुछ नहीं बिगड़ेगा अपने साड्यून को ऐसा बनाए जिससे कि उनकी माननेता भी रह जाए और आपका दिन भी न तोटे आप रही भार को सर्द हो सकते हैं क्योंकि रही बार को किसी भी तरह की कोई माननेता या कोई कथा नहीं जोड़े हो जिया है आप इस दिन सर्द होने से वैसे भी सुर्व मजबूत होता है इस दिन साबसफाई करने से मेरी वीडियो को लाइक, शेर और सब्सक्राइब करना ना बुलें